सबसे बड़ा दुरभाग्य यह है कि सत्य कठिन नहीं है, सत्य को पाना कठिन नहीं है, असंभो भी नहीं है, अतियंद सरल है, लेकिन सत्य की प्यास का होना बहुत कठिन है। सत्य के लिए प्यासे हो सकें आप, तो बहुत बड़ा सोभाग्य है, कुछ प्यास तो आपके भीतर पैदा ही हो गई, वही प्यास आपको यहां तक खीच कर लाई है, मैं चाहता हूँ रोएं रोएं से, पूरी प्राणों से, कि आपकी प्यास इतनी प्रचंड हो जाए, कि ज ऐसे मुझे मिलते नहीं है, मैं बहुत आनंदित हुआ, प्रमादरणीय स्वामी डाक्टर गुविद्नानंद जी, आपका एक दिन दूर भास पर मेरा संपर्क हो गया, अच्छ वर्ष की आवस्था है आपकी, उन्होंने दूर भास पर ही बात करते करते मेरे हिर्दे को उन्होंने कहा है, आपके संदेश को टीवी के माध्धम से सुनता रहता हूँ, प्राणों में बड़ी प्यास है कि कम से कम इतना जीवन जाने क्या क्या करता रहा, कैसे कैसे में बीद गया, लगता है कुछ आपके पास पहुंशने से होगा, कुछ मिलेगा, इस अवस्था म जाने कितना साधना की होगी, जाने कितना कितना सत्य को खोजने की चेस्टा की होगी, कम से कम चेस्टा तो की ही होगी, और उस प्यास इतनी पैदा हो गई है, मैंने आगरा किया कि आपको कुछ हो या नहो लेकिन मेरा आनन्द बहुत बढ़ेगा, अगर मैं आपको दर्शन कर दूँगा और इसी केस की लग्टी पर ऐसे प्यासे लोगों की एक श्रंखला पैदा करना चाहता हूं पृतिवी पर मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि तुम अपने भीतर प्यास पैदा करके उठना यहां से सिर्फ प्यास लेके उठना मैं अपने सद्धुरु को साक्षी मानकर वचन देता हूं मैं तुम्हारी प्यास पूरी करूंगा उप्यास पैदा करने के लिए जीवन को रूपांधरित करने की ललक होनी चाहिए तडफ होनी चाहिए कि जो जिंदगी मैं जी रहा हूं इस जिंदगी को मुझे चोड़ना ह नए जीवन में प्रवेश करना है हसता हुआ जीवन मेरा लक्ष है जीवन रूप अंधरन के लिए परम जीवन को यानि परम आनंद को पाने के लिए प्यास चाहिए और प्यास के लिए इवाचित्त चाहिए यंग माइंड चाहिए जैसे स्वामी जी is a man of a very young mind इवाचित चाहिए इवाचित यह हमारे हाथ में है कि हम अपने को बुढ़ा कर लेते हैं या अपने को जवान कर लेते हैं आपके हाथ में उम्र से या सरीर की अवस्था से इवा होने का कोई संबंध नहीं है बुढ़े भी इवा हो सकते हैं और इवा भी बुढ़े हो सकते हैं आज तो अधिकांस इवा बुढ़े ही है इवा होने का आर्थ है चित्त की जीवंत दशा living state of mind और बुढ़े होने का आर्थ है चित्त की मरी हुई देशा, डेड स्टेट अफ माइंड, हिंदुस्तान में ये वाचित्त का भाव है, भारत हजारो हजार साल से, जैसा मैंने जिहास में देखा, बुढ़ा देश रहा है, इसमें बुढ़े पैदा होते हैं, बुढ़े ही जीते हैं, और बुढ़े ही मर जाते न बच्चे पैदा होते हैं, न जवान पैदा होते हैं, क्योंकि जीवन का उच्छा, जीवन का आनंद, जीवन का संगीत, जीवन जीने की उद्दाम लालसा, हमारे प्राणों में, हमारे हिर्दे की बिना पर है ही नहीं, अगर हमारे देश में लोगों के पास इवाचित्त होता तो जो गंदगी इतना सड़ा हुआ समाज इतने सालों से भारत बरस में जी रहा है ये जिन्दा रहा पाता हम हजारों साल तक गुलाम रहते हैं बाहर की लोग आए हजारों साल हम उनकी गुलामी में जीते रहे हजारों साल से हम दर्दरता और दीनता की जिन्दगी इतने दुख की जिन्दगी लोग जी रहे हैं आजाद हिंदुस्तान में भी अगर इवा चित्त होता तो हम अब तक गरीवी को मिटा दिये होते हैं या खुद ही मिट गए होते हैं लेकिन हमारे भीतर सोचने की हमारी चमता ही कतम हो गई इतना पाखंड इतना अंधविस्वा इतना शोशन्ड भारत परस की दर ते और हमारा इवा बैठे देख रहा है हमारे बुड़े चित्त वाले लोग बैठके देख रहे हैं किसी के भीतर इतनी हिम्मत नहीं खड़ी होती कि इतनी सारी चीजें जो कोई व्यत्ती सुईकार नहीं करता है कि धर्म के नाम पर अध् उसा सोशन्ड चल रहा है 90% लोग समझते हैं गलत हो रहा है लेकिन उसको बढ़ाने में वो सहयोगी भी बने हुए भीतर से समझते हैं कि गलत हो रहा है लेकिन ये चल सिर्फ इसी दर रहा है कि silently आप इसको सहयोग दे रहे हैं silently आप सुझते हो को उंद्र पहोए हमें काहान कि कुछ भी होता रहे हमारे उपर क्या हम तो अपने कमरे में एसी चला के सो जाते हैं आराम से खाना मिल जाता है सबरे उड़ते हैं अपने में बंध हो गए इवाचित के लक्षण नहीं है बिना मर्म को जाने धरम के नाम पर अध्यात्म के नाम पर जाने क्या-क्या अंद भी स्वास चल रहा है तो मेरे प्राणों में बार-बार बिजली की तरह यह भाव तरंगित होता है कि जिस धर्टी पर मैं पैदा हुआ हूँ जिसे जगत गुरु कहे जाने का गौरो प्राप्त हुआ है वहां के लोग यववन भीहीन हो जाएं वहां के लोग मरे मराई जी ए राउंड कैसर लेन ने लिखा है इंडिया इस रिच कंड्री वेर पूर पीपुल लिव मैंने सोचा कोई भासा की भूलतों नहीं हो गई फिर दुबारा पढ़ा तिबारा क्लियर किया तो पता चला बात वही लिखी गई है जो मैं पढ़ रहा हूं इंडिया इस रिच कंड संप्ता बहुत है लेकिन उस संप्ता को ऊपयोग करने की फोक करने की पैदा करने की संदा संदा हमारे पास नहीं है और वह चंदा पैदा होती है इवाचत्य से इस लिए हंदुस्तान के लिए सबसे महतblockूर्ण है यहां मानसिक युवन पैदा करने की जरूरत आत्मिक इसलिए अध्याद्म का एक यंग इंडिया मूव्मेंट भी मैं संचालित करना चाहता हूँ भारत बर्स की धर्ती पर इस देश के लोगों को उनकी जवानी याद दिलानी है उनको जवान बनाना है और स्वामी जी की बात सुनकर उस दिन से मेरे प्राणों में ये संकल्प पैदा हुआ कि हिंदुस्तान को फिर से इवा करने का मैं संकल्प लेता हूँ और रिशी के इसकी धर्ती से इस मुव्मेंट की शुरुवात भी करता हूँ भारत को इवा अध्यात में चाहिए बुढ़ा अध्यात में हमारे पास बहुत हो चुका है बुढ़ा होने का राज आपको पता है बुढ़ा होने का राज है हमारी द्रिश्टी हमेशा मौत पर केंद्रेत हो आप अपनी द्रिश्टी हमेशा मौत पर केंद्रेत कर लो कि ए आप में से एक मित्र मुझे मिले, गुरुदेव मैं बहुत गंभेरता से सोचता हूँ, और एक आएक रात में मेरी इनी तूट जाती है, और मैं सोचता हूँ, बीस साल, तीस साल, चालिस साल में मरी जाना है, तो फिर ये सब कुछ करने के क्या जरूर हो थे, why to do anything, बड़ी मह जरूर हम अलग से बात करेंगे आप से, लेकिन आज मैं आपके सब के सामने ही वो बात करने रहा हूँ, उनसे अलग से भी बात करूँगा, लेकिन जब हमारी द्रिष्टी मौत पर केंद्रित होती है, तो बुढ़ा अध्यान पैदा होता है, हम अपनी द्रिष्टी कहां जाएंगे, स्वर्ग में जाएंगे या नहीं, कहीं नरक में न चले जाएंगे, अगर आपकी चेतना सदैव मौत पर या मौत के बात की जिंदगी पर केंद्रित होगी, स्वर्ग और नरक पर केंद्रित होगी, तो आपका अध्यात बुढ़ा होगा, बुढ़ा होने क का राज है कि आप गुलाब के फूल के पौदे को देख रहे हैं उसमें गुलाब का फूल खिला हुआ है तो आपको गुलाब के फूल का सौंदर आकरसित नहीं करता बलकि आप सोचने लगते हैं कि इतना सुंदर गुलाब का फूल खिला है ये अभी सांज होते होते मर जाए मर जाएगा अगर आप सोचेंगे कि एक गुल्वाब साच रोते होते मर जाएगा तो आप कभी गुल्वाब के सौंदरे को अत्मसात कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे अधिकांस लोग उनकी सोच ऐसी ही हो गई हमेशा नकारात्मक्प पहलु को देख लेते हैं अगर दिन को देखेंगे रात को देखेंगे तो वो सोचेंगे कि ये संसार कैसा है दो रात होती है दो रातों के बीच में एक छोटा सा दिन होता है जवान होना है तो आपको अपनी सोच बदलनी पड़ेगी आपको अपनी द्रिस्ट मौत की जगा जीवन पर ले जानी पड़ेगी